Hello friends, welcome to Digital Mayank. So friends, आज आपको मैं कुछ google search tricks देने वाला हूँ। वो बहुत ही कूल टेक्निक्स है जिससे आपका सर्च करने का नज़रिया ही बदल जाएगा। So friends, without wasting time हम लोग स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, फर्स्ट ट्रिक ये है कि अगर आपको कोई फाइल या डॉक्यूमेंट कोई सर्च करना हो तो कैसे प्रीफाई स्पेसिफिक रिजल्ट को सर्च करें और आपका टाइम कैसे बच सकता है। फॉर एग्जांपल, आपको कोई फाइल ढूंढनी है, लाइक फॉर एग्जांपल, चलो लेटेस्ट ही हम ट्रेंड ले लेते हैं कि कोरोना वायरस के स्टडी, राइट, ठीक है। सो फ्रेंड्स, जैसे इतना आप सर्च करोगे, राइट, तो देखो आपको बहुत सारी वेबसाइट मिल जाएगी, लेकिन कहीं डायरेक्ट डॉक्यूमेंट आपको नहीं मिलेगा, आपके आपको वेबसाइट के अंदर जाके डॉक्यूमेंट ढूंढना पड़ेगा। उसकी जगह इंस्टेंट आपको एक tricks बताता हूँ कि ये कीवर्ड टाइप कीजिए, उसके बाद space, sorry, okay, space file type, फिर कॉलन और पीडीएफ, राइट। तो फ्रेंड्स ये देखो आपको ओनली पीडीएफ का ही रिजल्ट आएगा। ये देखो एक आर्टिकल है, ये वेबसाइट ने प्रिंट किया हुआ है, राइट। ये देखो सभी पीडीएफ का रिजल्ट हो रहा है। उसकी जगह आपको पीपीटी चाहिए, पीपीटी टाइप कीजिए तो आपको पीपीटी में रिजल्ट मिलेगा डायरेक्ट। देखो आपको डायरेक्ट पीपीटी डाउनलोड होगी। चलो सपोज मैं दूसरा कोई यहाँ कीवर्ड यहाँ मैं टाइप करता हूँ, for example English tense, right. तो फ्रेंड्स देखो यहाँ इंग्लिश टेंस की आपको पीपीटी मिल जाएगी। सपोज मैं यहाँ क्लिक करता हूँ, ओके फ्रेंड्स, यहाँ देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ डाउनलोड हो रही है, देख सकते हो फ्रेंड्स। तो इस तरह से आपको डायरेक्ट यहाँ से file type, for example DOC document Word file चाहिए तो आप डीओसी टाइप कीजिए तो आपको वर्ड फाइल मिल जाएगी। फॉर एग्जांपल आपको रिज्यूम रिज्यूम के डेमो चाहिए तो रिज्यूम लिखिए या फिर सीवी लिखिए, तो ये देखो रिज्यूम के डॉक्यूमेंट फाइल आपको मिल जाएंगे। अभी फ्रेंड्स दूसरे एक टेक्निक देखेंगे कि आपको कोई कीवर्ड है उसकी डेफिनेशन चाहिए, राइट। तो फ्रेंड उसके सिंपल है, उसके लिए आप टाइप कीजिए डिफाइन, फिर कॉलन, फिर आपका कीवर्ड। फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ, क्या लिखता हूँ, virus, right, right, okay, instead लिखते हैं कंप्यूटर, राइट, ठीक है। सो फ्रेंड्स देख लो डायरेक्ट उसकी डेफिनेशन आपके सामने आ जाएगी, राइट। अभी हम ओनली कंप्यूटर लिखते देखते हैं फ्रेंड्स क्या रिजल्ट आता है।
ओके सो फ्रेंड्स ये देखो मैंने कंप्यूटर लिखा तो ये पहले जहाँ जहाँ उसकी ऐड आ गई है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप डिफाइन लिखोगे तो आपको उसकी डेफिनेशन ही मिलेंगी। सो फ्रेंड्स ये टेक्निक आपका टाइम बहुत सारा बचा सकती है। आई होप आपको ये अच्छा लगी होगी। चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट tricks पे। उसके बाद फ्रेंड्स एक google search tricks आपको बताता हूँ कि अगर आपके पास कोई इमेज है तो वो आपको सर्च करना है कि वो किसकी इमेज है, क्या है उसके डिटेल वगैरह, आपके पास फ़ोटो तो है या फिर उसके सिमिलर इमेजेस आपको फाइंड करनी है, तो उसके लिए Google में गूगल इमेज सर्च भी अवेलेबल है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप Google में टाइप कीजिए Google search image search, image search right. Okay, उसमें ये फर्स्ट रिजल्ट आएगा, उस पर क्लिक कीजिए। ओके फ्रेंड्स यहाँ आप एक कैमरा जैसा सिंबल दिख रहे हो, उस पर क्लिक कीजिए। तो फ्रेंड्स आपके पास दो ऑप्शन है, अगर आपके पास इमेज का यूआरएल है तो आप यूआरएल भी डायरेक्ट पेस्ट कर सकते हो या फिर अपलोड इमेज भी कर सकते हो। हम लोग यहाँ एक इमेज अपलोड करके देखेंगे, ठीक है। ओके, यहाँ फ्रेंड्स ये देखो मैंने एक फ़ोटो अपलोड की है, देखते हैं क्या रिजल्ट आता है, ठीक है। ये फ्रेंड्स देखो ये हमारे फेमस एक्टर अक्षय कुमार जी की है। तो फ्रेंड्स ये देखो यहाँ से आ गया कि ये अक्षय कुमार जी की फ़ोटो है, राइट। सो इस तरह से फ्रेंड्स आप इमेज भी सर्च कर सकते हो, राइट। दूसरी चीज़ फ्रेंड्स अभी हम देखते हैं रिलेटेड, कि अगर कोई साइट है उसके रिलेटेड ही सेम उसके रिलेटेड साइट जितनी हो उसके रिजल्ट चाहिए, तो उसके लिए आपको रिलेटेड लिखना पड़ेगा। फिर यहाँ फॉर एग्जांपल मैं ब्लॉगर डॉट कॉम वेबसाइट लिख देता हूँ और एंटर प्रेस करता हूँ। सो फ्रेंड्स ब्लॉगर रिलेटेड जितनी भी रिजल्ट हो गए वो आपको दिखाएंगे। देखो फ्रेंड्स ये वर्डप्रेस है, सेम ब्लॉगर जैसे साइट है, ठीक है। ये देखो। ओके फ्रेंड्स नेक्स्ट ट्रिप है Google find my device, Google find my device, right. So friends ये एक Google की ऐसे सर्विस है कि अगर आपके फ़ोन में आपका फ़ोन लॉगिन है और आपका फ़ोन खो जाता है तो ये गूगल माई फाइंड डिवाइस में आप लॉगिन करोगे, लेकिन ईमेल आईडी सेम होना चाहिए फ्रेंड्स, जो भी आपके mobile में ईमेल आईडी है वही इसमें लॉगिन करना पड़ेगा। सो फ्रेंड्स इससे आपका आप अपने फ़ोन का Location भी फाइंड कर सकते हो, आपके फ़ोन को लॉक कर सकते हो और आपके फ़ोन का डेटा भी आप इरेज कर सकते हो, राइट। इसके साथ फ्रेंड्स अगर इसका मैंने पूरा डिटेल में ट्यूटोरियल भी बनाया हुआ है कि ये कैसे एग्जैक्टली वर्क करता है, तो आपको देखना हो तो मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, तो आप वहाँ से भी ये वीडियो देख सकते हो।
हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको कोई पर्टिकुलर वर्ड पे सर्च करना हो, फॉर एग्जांपल यहाँ हम लेते हैं एप्पल, राइट।
सो फ्रेंड्स देखो रिजल्ट में ये तो Google ने एप्पल कंपनी के बारे में शो कर दिया रिजल्ट, राइट। लेकिन आपको सर्च करना था एप्पल फ्रूट के बारे में। तो फ्रेंड्स क्या करना पड़ेगा, यहाँ आपको plus F R U I T fruit add कीजिए तो ये एप्पल फ्रूट के बारे में बताएगा, राइट। सो फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हो कि यहाँ अब रिजल्ट आ गया फ्रूट के बारे में। तो सेम थिंग यहाँ बताता हूँ कि यहाँ प्लस आपने ऐड किया, मतलब ये कीवर्ड आपने ऐड किया सर्च में कि मतलब एप्पल तो चाहिए लेकिन वो फ्रूट के रिलेटेड सर्च है। सेम आप माइनस करके एक्सक्लूड भी कर सकते हो, राइट। सो इस तरह से आप कोई भी कीवर्ड को इंक्लूड और एक्सक्लूड कर सकते हो।
ओके फ्रेंड, नेक्स्ट ट्रिक ये है कि अगर आपको किसी कंट्री का टाइम जानना है तो सिंपल टेक्निक है, टाइम लिखिए कॉलन और डबल कोट में उस कंट्री का नाम लिखिए। फॉर एग्जांपल मैं यूएसए लिखता हूँ, just hit enter, right. So देखो फ्रेंड्स यहाँ का यूएसए का टाइम आ गया। सपोज मैं यहाँ चेंज करता हूँ, ऑस्ट्रेलिया लिखता हूँ, राइट, एंटर। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ऑस्ट्रेलिया का टाइम आ गया। सेम इस तरह से फ्रेंड यहाँ मैं लिखता हूँ weather, right, enter. So friends ये आपको वेदर दिखाई देगा, जो भी कंट्री यहाँ टाइप करोगे। यहाँ मैं स्पेसिफिक इंडिया लिखता हूँ, राइट, ओके। तो ये इंडिया का मुंबई का वेदर दिखा रहा है, राइट। सो इस तरह से फ्रेंड आप वेदर का भी specify search. So friends next tip ये है कि अगर आपको कोई वर्ड है उसका ट्रांसलेट करना है कोई वर्ड में, कोई भी लैंग्वेज में, तो किस तरह से करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं टाइप करता हूँ how are you, right, in Hindi में लिखता हूँ। तो फ्रेंड्स देखो how are you का मीनिंग हिंदी में आ जाएगा। जस्ट मिनट, ओके फ्रेंड्स ये देख सकते हो ऑटोमेटिक ट्रांसलेट कर दिया है। यहाँ मैं टाइप करता हूँ दूसरा word, I am busy, okay, in Hindi, okay, तो मैं व्यस्त हूँ। वाइस वर्सा आप चेंज कर सकते हो, यहाँ कोई भी लैंग्वेज लिख सकते हो। For example let's check Punjabi में आ रहा है या नहीं। ओके फ्रेंड्स ये देखो ये पंजाबी में भी आ रहा है, राइट। सो आप ये one type of Google translate है, लैंग्वेज ट्रांसलेटर, तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हो, ये भी स्मार्ट टेक्निक है। फ्रेंड्स नेक्स्ट नेक्स्ट ट्रिक ये है कि अगर आपको कोई रिजल्ट स्पेसिफाइड रिसेंटली जो पोस्ट हुआ है उसके बारे में रिसेंट न्यूज़ चाहिए, तो for example latest news of corona vaccine, right.
ठीक है। सो फ्रेंड्स यहाँ देखो बहुत सारे रिजल्ट आ गए आपके सामने, राइट। लेकिन आपको रिसेंटली जो भी पब्लिश हुआ है वही रिजल्ट चाहिए, तो टूल्स में जाइए और यहाँ देख सकते हो आप, यहाँ एनी टाइम लिखा है, तो वहाँ सपोज मैं past twenty past hour select करता हूँ, राइट। तो विद इन वन आवर में जो जहाँ जहाँ ये उसके रिगार्डिंग न्यूज़ पोस्ट किया होगा वही दिखाएगा। देखो फ्रेंड्स मैं नीचे दिखाता हूँ, ये देखो Indian Express dot com website में एक रिजल्ट उसका वैक्सीन रिगार्डिंग न्यूज़ पब्लिश हुआ है, ये देखो ट्वेंटी मिनट अगो, राइट। तो रिसेंटली ये न्यूज़ पोस्ट किया हुआ है, ये देखो eighteen minute ago, twenty three minute ago, fifteen minute ago, right. So friend इस तरह से ये टूल्स का ऑप्शन आप यूज़ करके आपका रिजल्ट प्रीसाइज कर सकते हो। यहाँ देख सकते हो दूसरे ऑप्शन आता है, कंट्री वाइज भी आप सर्च कर सकते हो। तो फ्रेंड इसके रिगार्डिंग ही सर्च कर सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ट्रिक ये है कि सपोज हम कोई वर्ड सर्च करते हैं, राइट, कोरोना वायरस। देखो फ्रेंड्स यहाँ ओके, मैं कोरोना वायरस सर्च करके एंटर करता हूँ, राइट। अभी मैं फ्रेंड्स पेज के बॉटम में चला जाता हूँ, ठीक है। तो ये देखो, ये फ्रेंड्स आपको जो जो सर्चेस दिख रहा है वो फ्रेंड्स एक्चुअली ट्रेंडिंग सर्च दिखा रहा है कि मतलब आप किसी टॉपिक पे कुछ वीडियो या कुछ कंटेंट वगैरह बनाना चाहते हो तो आपको पहले थोड़ा आप एनालिसिस रिसर्च तो करते हो कि इसके ऊपर क्या-क्या लोग सर्च कर रहे हैं, जैसे आपका जो आर्टिकल हो जो भी हो वो रैंक हो सके या फिर आपका न्यूज़ ज़्यादा लोगों को पता चल सके। इस, इसके लिए फ्रेंड्स जो भी यहाँ आप कोई भी कीवर्ड टाइप करोगे तो उसके नीचे सजेशन में ये कॉमन सर्चेस दिखाता है, मतलब कि ये, ये वही कीवर्ड है जो लोग हाल, हाल ही में सर्च कर रहे हैं, राइट। तो इस तरह से आप आपका जो रिजल्ट है वो भी प्रिसाइज कर सकते हो।
फ्रेंड्स आपको एक कूल ट्रिक बताता हूँ कि अगर आप मूवी वगैरह के शौकीन हो डाउनलोड।
करने के तो अगर आपको मूवी डाउनलोड करनी है डायरेक्ट या फिर कोई फाइल डाउनलोड करनी है, तो अगर कोई फाइल या मूवी गूगल ड्राइव पे अपलोड है तो उसकी डायरेक्ट लिंक कैसे ढूंढते हैं वो बताता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ लिखता हूँ अवीरा, फॉर एग्जांपल ये एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है अवीरा, राइट, एंटर करता हूँ। सो फ्रेंड्स ये देखो ये अवीरा की वेबसाइट आ गई या फिर अवीरा रिगार्डिंग जितनी भी वेबसाइट है वो आई, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ सिर्फ स्पेस करके गूगल ड्राइव लिखता हूँ और एंटर करता हूँ। सो फ्रेंड्स यहाँ देखो किसी ने एक अवीरा के गूगल ड्राइव पे सॉफ्टवेयर की डायरेक्ट फाइल अपलोड की हुई है। ये देखो फ्रेंड्स आप यहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। सो फ्रेंड्स आपका जो भी हो कीवर्ड, यहाँ कीवर्ड टाइप कीजिए और उसके बाद जस्ट सिर्फ गूगल ड्राइव टाइप कीजिए, तो उसके रिगार्डिंग जो भी लिंक पब्लिकली अवेलेबल होगी गूगल ड्राइव में तो उसके रिजल्ट आपको शो होंगे और आप इजीली जो भी हो डॉक्यूमेंट आप डाउनलोड कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो।
फ्रेंड्स नेक्स्ट टिप ये है कि अगर आपको कोई आपने आर्टिकल या प्रेजेंटेशन या आपके प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग कुछ इमेजेस चाहिए, राइट, तो गूगल से कॉपीराइट फ्री इमेजेस कैसे आप ले सकते हो, राइट। तो उसके रिगार्डिंग सपोज हम कोई इमेज सर्च करते हैं, for example okay computer motherboard images, right, ठीक है। तो ये मैंने सर्च की, बहुत सारी इमेजेस आ गई है, लेकिन आपको कॉपीराइट फ्री लेना है तो उसके लिए फ्रेंड्स यहाँ टूल्स में जाइए, ठीक है, और ये ओके जस्ट पहले इमेजेस पे क्लिक कीजिए। इससे क्या होगा कि ओनली इमेजेस ही आपको दिखाई देगी। फिर टूल में जाइए, ओके, और यहाँ देखो फ्रेंड्स यूजेज राइट्स लिखा हुआ है, वहाँ पे क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस पे क्लिक कर दीजिए, ओके। तो फ्रेंड्स अभी जो इमेजेस आ रही है वो आप अपने प्रेजेंटेशन या फिर कोई आर्टिकल वगैरह जो भी आप लिख रहे हो, बना रहे हो, उसमें आप यूज़ कर सकते हो, राइट। सो फ्रेंड्स ये एक अमेजिंग tricks थी जो आपका बहुत सारा टाइम बचा सकती हैं। रिजल्ट चाहिए तो उसके लिए क्या करना होगा, फॉर एग्जांपल यहाँ मैं न्यूज़ वेबसाइट का एक एग्जांपल लेता हूँ। तो उसके लिए साइट लिखिए कॉलन, फिर आपकी जो भी वेबसाइट है उसका नाम, फिर लिखिए फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ लेटेस्ट न्यूज़, राइट, और मैं जस्ट हिट एंटर करता हूँ। सो फ्रेंड्स जो भी रिजल्ट आओगे ओनली यही एक वेबसाइट जो आपने यहाँ टाइप की उसके रिगार्डिंग ही उसके रिजल्ट आते हैं। देखो फ्रेंड्स जो भी न्यूज़ हो गए वो यही वेबसाइट के हो गए। तो इसका मतलब आपको कोई भी पर्टिकुलर वेबसाइट के पर्टिकुलर कीवर्ड के बारे में न्यूज़ चाहिए तो मतलब कोई भी पर्टिकुलर कीवर्ड के बारे में ही रिजल्ट चाहिए तो ये आप टेक्निक यूज़ कर कर सकते हो, साइट कॉलन और वेबसाइट का नाम, राइट। दूसरी फ्रेंड्स ट्रिक के बारे में बताता हूँ, just let open the Google home page. Okay friends next next trick के बारे में बात करता हूँ कि अगर आपको कोई ऐसा रिजल्ट चाहिए कि कोई कीवर्ड है या फिर कोई टाइटल है जो जो सर्च रिजल्ट है उसके टाइटल में आने आता हो तो ही दिखाई दे, राइट आपको। तो फ्रेंड उसके लिए इन टाइटल लिखिए, T I T L E in title colon, फिर मैं यहाँ लिखता हूँ लेटेस्ट न्यूज़, राइट, और एंटर करता हूँ। सो फ्रेंड्स अभी देखिए कि जो भी वेबसाइट के रिजल्ट शो होंगे उसके टाइटल में ये लेटेस्ट न्यूज़ का कीवर्ड होगा ही होगा, ये देखो, ठीक है, ये देखो। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप पर्टिकुलर पर्टिकुलर जो कीवर्ड होता है वो आप कोई भी रिजल्ट के टाइटल में है या नहीं, अगर होगा टाइटल में तो ही शो करेगा। तो इस तरह से आप आपका रिजल्ट प्रिसाइज कर सकते हो और आपका टाइम सेव कर सकते हो। सो फ्रेंड्स आई होप आपको ये google search tricks आपको अच्छी लगी होगी और आई थिंक आपको कुछ tricks शायद पता होगी या कुछ नहीं होगी। सो फ्रेंड्स ये tricks tricks के यूज़ से आप अपना बहुत सारा टाइम बचा सकते हो और एग्जैक्ट रिजल्ट पा सकते हो, ठीक है।
सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा।